नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी के इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है STUDY WITH PN LODHA। साथियों, शैक्षिक परिदृश्य के सभी टॉपिक्स से बहुत ही महत्वपूर्ण 30 प्रश्नों को लेकर आज इस टेस्ट नंबर 17 में लेकर आया हूं। देखिए, टोटल 30 टेस्टों की ये सीरीज चलाई जा रही है। इसके पहले के 16 टेस्टों की मैंने पीडीएफ बना रखी है, तो आप यूट्यूब पर ही प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाकर के पिछले 16 टेस्टों को अटेंड कर सकते हो। लेवल 1 के लिए भी और लेवल 2 के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक नंबर रहेगा और अगर आप कोई प्रश्न गलत करते हो तो 1/3 नंबर आपके कम कर दिए जाएंगे, मतलब आपके यहाँ पर माइनस मार्किंग भी रहने वाली है। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न संख्या 1 में क्या पूछ रहा है, सर्विस बुक में उल्लेख होता है विद्यालय रिकॉर्ड का, छात्र के रिकॉर्ड का, शिक्षक की सेवा का और इनमें से सभी का। तो बात की जा रही है सर्विस बुक की। देखिए, जो सर्विस बुक जिसको, अ, सेवा पुस्तिका के नाम से भी जाना जाता है, किस नाम से? सेवा पुस्तिका के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें किसका उल्लेख होता है साथियों? शिक्षक की सेवा का। जब आपकी ज्वाइनिंग होगी सिलेक्शन के बाद में तो आपको एक सर्विस बुक या सेवा पुस्तिका बनानी पड़ती है और वो जो सेवा पुस्तिका है उसमें आपका टोटल उल्लेख रहता है आपकी सेवा का कि भाई आपकी ज्वाइनिंग कब हुई, आपने सीएल कितने ली, पीएल कितनी ली, मतलब सभी चीज़ों का कि भाई आपके जो डीए में बढ़ोतरी हुई या वेतन में बढ़ोतरी हुई, सारी चीज़ें, फिक्सेशन कब हुआ, सभी चीज़ों का उल्लेख किसमें होता है? शिक्षक, अ, की जो सेवा है, इन सभी चीज़ों का उल्लेख सर्विस बुक में होता है। विकल्प नंबर आपका 3 सही है साथियों। प्रश्न संख्या 1 में। प्रश्न संख्या 2 की ओर बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या 2 में क्या पूछ रहा है, शिविरा का पूरा नाम क्या है? शिक्षा विभाग राजस्थान, शिक्षक विभाग राजस्थान, शिक्षा विभाग राज्य और इनमें से सभी। तो यहां पर आपसे शिविरा का पूरा नाम पूछा गया है। शिविरा का नाम सुना होगा, लेकिन इसकी फुल फॉर्म मतलब इसका पूरा नाम आपको बताना है प्रश्न नंबर 2 में। बताइए प्रश्न नंबर 2 में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो मित्रों देखिएगा, जो शिविरा है, शिविरा का पूरा नाम होता है, शी से बनता है शिक्षा। क्या बनता है? शिक्षा। शिक्षक नहीं बनता है। वी से बनता है विभाग और रा से बनता है राजस्थान। तो यहाँ पर फिर कौन सा विकल्प सही रहेगा आपके? विकल्प नंबर जो 1 है दूसरे प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 3 की ओर। तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। आपको ये पता होना चाहिए ये जो शिविरा है इसका प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? निदेशालय माध्यमिक शिक्षा के द्वारा शिविरा का प्रकाशन किया जाता है। प्रश्न नंबर 3 की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 3 में क्या पूछ रहा है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किसकी देन है? कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौसठ छाछठ की, प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ की, प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की। तो इनमें से ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का संबंध किससे है? तो विकल्प नंबर आपका कौन सा सही रहेगा तीसरे प्रश्न में? देखिएगा, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो है ये जो प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी उन्नीस सौ छियासी में, कब आई थी? उन्नीस सौ छियासी में। भाई प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब आई? उन्नीस सौ अड़सठ में। और दूसरी कब आई थी? उन्नीस सौ छियासी में, जिसको प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के नाम से भी जाना जाता है। प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो, प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो उन्नीस सौ छियासी में आई थी, इसी के अंतर्गत एक प्रोग्राम चलाया चलाया गया था जिसका नाम है ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड। और ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का मतलब क्या होता है कि जो विद्यालय है उन विद्यालयों में आधारभूत सेवाएँ जो चाहिए, जो बेसिक चीजें हैं उनकी आपूर्ति करना, जैसे कक्षा कक्ष है, श्याम पट्ट है, बैठने की व्यवस्था है, कमरे का निर्माण है, ये सभी चीजें किसके अंतर्गत आ जाती है साथियों? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के अंतर्गत आ जाती है। तो विकल्प नंबर आपके तीन सही है। कौन से प्रश्न में? प्रश्न संख्या तीन में। नेक्स्ट चौथा प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर चार में क्या पूछ रहा है? देखिए चौथा प्रश्न देखने से पहले सभी को बता दूँ कि आपके सुबह आठ बजे ही एप्लीकेशन पर जो कला संस्कृति का गोल्डन टेस्ट नंबर दो है, गोल्डन टेस्ट नंबर दो ऐप पर अपलोड किया जा चुका है एक सौ उनचास रुपये वाली टेस्ट सीरीज में, जो कि लेवल एक के लिए भी है और लेवल दो के लिए भी है। ऐप को अभी तक डाउनलोड नहीं कर रखा है तो डाउनलोड जरूर करिएगा साथियों। कला संस्कृति का गोल्डन टेस्ट पूरे सिलेबस से बनाया गया है, कला संस्कृति वाले पार्ट से, और टोटल 25 प्रश्नों को वहां पर रखा गया है। रोज डेली दो टेस्ट अपलोड होते हैं और आपको सोमवार या मंगलवार के दिन, सोमवार या मंगलवार के दिन साथियों मेगा टेस्ट भी, मतलब 150 प्रश्नों वाला जो एप्लीकेशन है STUDY WITH PN LODHA नाम से, उसका जो एक सौ उनचास रुपये वाला कोर्स है वहां पर उपलब्ध कराया जाएगा। तो अगर आपने टेस्ट सीरीज को ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन जरूर करिएगा। ऐप का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी दे दिया और प्ले स्टोर पे जाकर भी आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ेंगे चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न आपसे क्या पूछ रहा है? राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब की गई? 11 नवंबर 1975, 11 नवंबर 1976, 11 नवंबर 1977 और 11 नवंबर 1978 को। चौथे प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों। प्रश्न नंबर चार में कौन सा विकल्प सही है? बात की जा रही है राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की, तो इसकी स्थापना 11 नवंबर को तो की गई थी, लेकिन कौन से सन में की गई थी? चौथे प्रश्न का सही आंसर देखें तो आपके प्रश्न नंबर चार में जो विकल्प नंबर एक है 11 नवंबर 1975 वाला, कौन सा? 11 नवंबर 1975 को ही राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई थी। विकल्प एक सही रहेगा प्रश्न चार में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पांच की ओर। लेकिन आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो एस सी आर टी, जो शॉर्ट में इसको देखो, राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद को शॉर्ट में क्या कहा जाता है? एस कहा जाता है। और इसका जो मुख्य अधिकारी होता है साथियों, वो होता है निदेशक। और इसके जो एस है, इसके विभागों की बात करें तो इसके टोटल विभागों की संख्या कितनी है? छह विभाग है इसमें। प्रश्न नंबर पांच की ओर बढ़ेंगे, पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। विद्यालय प्रबंधन समिति की कुल धाराओं की संख्या कितनी है? दस धाराएं इसमें, पंद्रह धाराएं हैं, बीस धाराएं हैं और तीस धाराएं हैं। तो जो एसएमसी है, एसएमसी की धाराओं की संख्या आपसे प्रश्न संख्या पाँच में पूछा जा रहा है। देखो, जो विद्यालय प्रबंधन समिति है, इसकी कुल धाराओं की बात करें तो इसकी कुल धाराओं की संख्याएं हैं तीस। कितनी है एसएमसी में टोटल धाराएं? तीस धाराएं साथियों इसमें। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न संख्या पाँच का सही उत्तर है। तो देखो, छठे प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर छह में आपसे क्या पूछ रहा है? छठा प्रश्न है आपके, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? चार सितंबर उन्नीस सौ सत्तावन को, चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को, चार नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को और चार दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की बात की जा रही है आर बी एस ई। साथियों, आर बी एस ई या माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना इनमें से उन्नीस सौ सत्तावन में की गई, लेकिन कौन से महीने में की गई थी? छठे प्रश्न का सही आंसर देख ले साथियों। प्रश्न संख्या छह में आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? विकल्प नंबर चार, चार दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन को आर बी एस ई की स्थापना की गई थी, मतलब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, जिसका कार्यालय कहाँ पर है? अजमेर में है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का कार्यालय कहाँ पर है? अजमेर में है। तो विकल्प नंबर आपका चार सही है, चार दिसंबर उन्नीस सौ सत्तावन प्रश्न संख्या छह का सही उत्तर है। नेक्स्ट सातवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर सात में आपसे क्या पूछ रहा है? NEP 2020 हेतु के कस्तूरी रंगन समिति का गठन कब किया गया? जून 2016 को, जून 2017 को, जून 2018 को और जून 2019 को। देखो, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है, इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के गठन के लिए एक समिति का गठन किया गया था साथियों। बना इसको बनाने के लिए एक समिति का गठन किया गया था और उस समिति का नाम क्या था? के कस्तूरी रंगन समिति। बात की जा रही है कि समिति का गठन कब किया गया था, तो सातवें प्रश्न में जो सही उत्तर है वो है आपके विकल्प नंबर दो, जून 2017 को के कस्तूरी रंगन समिति का गठन किया गया था साथियों NEP 2020 हेतु। जबकि इस समिति के द्वारा रिपोर्ट कब दी गई थी? 31 मई 2019 को। कब? 31 मई 2019 को। देखो, जून 2017 में तो इस समिति का गठन किया गया और 31 मई 2019 को इस समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इस समिति की बात करें तो इसमें टोटल नौ सदस्य थे, जिसमें एक तो अध्यक्ष था और आठ इसके अन्य सदस्य थे। अध्यक्ष का नाम क्या है साथियों? के कस्तूरी रंगन। इनके नाम पर ही इस समिति का नाम रखा गया था। क्लियर है सभी के ये? नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, आपके आठवां प्रश्न है, दीक्षा राइज में राइस का पूरा नाम है Rajasthan interface for school educators, Rajasthan internet for school educators, Rajasthan international for school educators और Rajasthan infrastructure for school educators. तो इसमें देखिएगा दीक्षा राइस में जो राइस शब्द आता है, इस राइस शब्द का पूरा नाम आपको प्रश्न संख्या आठ में बताना है। ये प्रश्न पूछ लिया गया है, अभी जो फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम हुए थे वहां पर भी ये प्रश्न पूछा गया था साथियों कि भाई जो दीक्षा राइस है इसमें राइस शब्द जो है इसका पूरा नाम क्या है। तो देखो आर से बनता है राजस्थान, राइस में जो आर शब्द है इससे क्या बनता है, राजस्थान बनता है। और आई से क्या बनता है, interface, Rajasthan interface for school educator, S से स्कूल और ई से एजुकेटर। तो Rajasthan interface for school educators Diksha RISE में जो राइस शब्द है इसका पूरा नाम है। विकल्प एक आपके आठवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या नौ की ओर बढ़ेंगे मित्रों। नौवें प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर नौ है आपके, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में सामान्य अध्यापक छात्र अनुपात क्या निर्धारित किया गया है? एक बीस, एक पच्चीस, एक तीस और एक पैंतीस। तो देखो जो NEP 2020 है इसके अनुसार आपको बताना है कि सामान्य अध्यापक और छात्र अनुपात, सामान्य जो अध्यापक जो मतलब सामान्य कक्षा है और सामान्य अध्यापक है, इसके लिए कम से कम कितने छात्रों पर एक अध्यापक होना आवश्यक है। तो NEP 2020 क्या कहती है कि प्रत्येक 30 बच्चों के लिए, कितने बच्चों के लिए, प्रत्येक 30 बच्चों के लिए एक अध्यापक का होना जरूरी है। तो अध्यापक कितने रहेंगे, एक रहेंगे, और छात्र कितने रहेंगे, 30 रहेंगे। कौन सा विकल्प सही हुआ फिर नौवें प्रश्न में? थर्ड विकल्प आपके सही रहेगा साथियों। लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाना कि कितने प्रश्न आपने टोटल 30, टोटल प्रश्नों की संख्या 30 रखी गई है कि 30 में से कितने प्रश्नों को आपने सही किया है। चलिए प्रश्न संख्या 10 की ओर बढ़ेंगे, माइनस मार्किंग के अलावा, ठीक है ना। दसवां प्रश्न देख लेते हैं साथियों। प्रश्न संख्या 10 है, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना में दूध की उपलब्धता किसके द्वारा की गई है? पिरामल फाउंडेशन के द्वारा, टाटा ट्रस्ट के द्वारा, आरसीडीएफ के द्वारा और एमएचआरओ के द्वारा। तो इनमें से जो मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना चलाई गई है, जो जल्द ही आरंभ होने वाली है साथियों, इसमें जो दूध की उपलब्धता है ये किसके द्वारा प्रदान की गई है? दसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइएगा। तो प्रश्न नंबर 10 में सही उत्तर देखें, मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना में दूध की उपलब्धता जो है ये आरसीडीएफ के द्वारा की गई है। किसके द्वारा की गई है? आरसीडीएफ के द्वारा। देखो ये डायरेक्टली बच्चों को दूध विद्यालय में उपलब्ध नहीं करा रहे, बल्कि इस आरसीडीएफ के द्वारा क्या किया जा रहा है, जो मिल्क पाउडर है जिससे दूध बनाया जाता है साथियों, मिल्क पाउडर कहाँ उपलब्ध कराया गया? विद्यालयों में। और इस मिल्क पाउडर के जो पैकेज है, उन पैकेज से एक एक किलो के पैकेज है, उन पैकेज से मित्रों बच्चों को दूध बना करके पिलाना है। और एक सप्ताह में कितने दिन? दो दिन, मंगलवार और शुक्रवार को दूध पिलाना है। तो विकल्प नंबर तीन आपके दसवें प्रश्न का सही उत्तर है। देखो आरसीडीएफ जो है इसका पूरा नाम क्या है? तो आरसीडीएफ का पूरा नाम है Rajasthan cooperative dairy federation limited. किसका नाम है ये? आरसीडीएफ का पूरा नाम है। प्रश्न ग्यारह की ओर बढ़ते हैं। ग्यारहवां प्रश्न क्या है आपके? निशक्त बच्चों के लिए समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य है, रिक्त स्थान है जिसकी पूर्ति करना है। मैं निशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर उपलब्ध कराना, मुक्त विद्यालयों में, ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन के विद्यालयों में, नियमित विद्यालयों में और विशेष विद्यालयों में। तो देखो प्रश्न नंबर ग्यारह को दोबारा पढ़ सकते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट प्रश्न है और डायरेक्टली समझ में आने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। बताइए ग्यारहवें प्रश्न का सही उत्तर। यहाँ बात की जा रही है जो निशक्त बच्चे हैं इनको समेकित शिक्षा की केंद्रीय प्रायोजित योजना का उद्देश्य, समेकित शिक्षा इनको जो प्रदान की जाएगी उसके लिए केंद्रित प्रायोजित योजना जो चलाई गई है, इसमें निशक्त बच्चों को शैक्षिक अवसर कैसे विद्यालयों में उपलब्ध कराए जाएंगे साथियों? नियमित विद्यालयों में। जो रेगुलर स्कूल चलते हैं, कुछ विशेष या मुक्त या फिर ब्लाइंड रिलीफ ऐसे नहीं, जो रेगुलर सामान्य विद्यालय हैं जहां सामान्य बच्चे पढ़ते हैं उनमें निःशक्त बच्चों के लिए भी समय की शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। तो विकल्प तीन आपके ग्यारहवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न बारह की ओर। बारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर बारह, बैक टू स्कूल कार्यक्रम को कब शुरू किया गया? 21 जून 2021, 21 अगस्त 2021, 21 सितंबर 2021 और 21 अक्टूबर 2021। तो इनमें से बैक टू स्कूल कार्यक्रम जो है इसको जब शुरू किया गया वो डेट आपको बताना है प्रश्न नंबर 12 में। देखिए 2021 में बैक टू स्कूल कार्यक्रम को शुरू किया गया था और 2021 में कब किया गया था साथियों? 21 जून को। कब किया गया था? 21 जून को बैक टू स्कूल कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर 12 का सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 13 की ओर बढ़ते हैं तो तेरहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 13 है, कोविड नाइन्टीन के दौरान डिजिटल समाधान संप्रेषण अनुरेखण ऐप कौन सा है? दीक्षा, कोविड हेल्प, आरोग्य सेतु और डिजिटल इंडिया। तो मित्रों यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के दौरान भारत सरकार के द्वारा एक डिजिटल समाधान, कोविड नाइन्टीन से संबंधित एक डिजिटल समाधान संप्रेषण और अनुरेखण जो ऐप बनाया गया था उस ऐप का नाम है आरोग्य सेतु। क्या नाम है उस ऐप का नाम? आरोग्य सेतु। ये कोविड नाइन्टीन के लिए ही इस ऐप का निर्माण किया गया था। विकल्प नंबर तीन आपके तेरहवें प्रश्न का सही उत्तर है। प्रश्न संख्या चौदह की ओर बढ़ते हैं तो चौदहवां प्रश्न देखेंगे।
दीक्षा पोर्टल इनमें से किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? राजस्थान सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, एनसीईआरटी के द्वारा और आरएससीईआरटी के द्वारा। तो इनमें से जो दीक्षा पोर्टल है जिसके द्वारा लॉन्च किया गया है उनका नाम आपको चौदहवें प्रश्न में बताना है। देखो दीक्षा पोर्टल का संबंध इनमें से है भारत सरकार से। किससे है? भारत सरकार से। स्पेशली राजस्थान सरकार ने इस पोर्टल का लॉन्च नहीं किया था, बल्कि भारत सरकार ने, मतलब ये केंद्र स्तर पर थी साथियों, केंद्र स्तर से इस योजना को चलाया गया था। कौन सी योजना को? दीक्षा पोर्टल जो है इसको। विकल्प नंबर आपका कौन सा सही है फिर प्रश्न नंबर चौदह में? जो सेकंड विकल्प है भारत सरकार वाला, वो चौदहवें प्रश्न का सही उत्तर है। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर बढ़ेंगे तो आपके प्रश्न संख्या पंद्रह। 2016 में सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग ने ई मित्र के पुराने पोर्टल को एक नया रूप दिया जिसे कहा जाता है एसएसओ कहा जाता है, ई मित्र कहा जाता है, स्वान कहा जाता है या एन के एन के नाम से इसको जाना जाता है। बताइए प्रश्न संख्या पंद्रह में कौन सा विकल्प का चुनाव करोगे? आपके देखो बात की जा रही है 2016 की, तो 2016 में जो सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग है, किस विभाग ने? सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग ने ई मित्र के पुराने पोर्टल को जो नया रूप दिया उसको किस नाम से जाना जाता है? एसएसओ के नाम से जाना जाता है। आपने देखा होगा कि जब आप कोई ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं ई मित्र पर जाकर के, तो वो आपसे पूछता है कि एसएसओ आईडी बताओ। मतलब आप जो भी फॉर्म भरते हैं, प्रवेश पत्र वगैरह, वो सभी चीजें आपको ऐसे अपनी एसएसओ जी जो आईडी है वहां से प्राप्त हो जाती है साथियों, एसएसओ पोर्टल से। यही पोर्टल चलाए गए। तो विकल्प नंबर एक सही है आपके प्रश्न संख्या पंद्रह में। देखो एसएसओ का पूरा नाम है सिंगल साइन ऑन। क्या नाम है एसएसओ का पूरा नाम? Single sign on. Next सोलहवां प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर सोलह है, गार्गी पुरस्कार योजना के अंतर्गत कितनी राशि देने का प्रावधान है? तीन हजार रुपए की, चार हजार रुपए की, पांच हजार रुपए की राशि और छह हजार रुपए की राशि। तो जो गार्गी पुरस्कार योजना है इसके अंतर्गत जितनी राशि देने का प्रावधान है वो राशि आपको प्रश्न संख्या सोलह में बताना है। देखो गार्गी पुरस्कार योजना के अंतर्गत बालिकाओं के लिए है ये योजना, पहली बात तो किनके लिए है ये योजना? बालिकाओं के लिए। और बालिकाओं के दसवीं में एक निश्चित परसेंट बनने के बाद में उनको दो किस्तों में तीन तीन हजार रुपए दिए जाते हैं। तो टोटल कितनी राशि हो गई साथियों? छह हजार रुपये राशि हो गई। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न सोलह का सही उत्तर है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, सत्रहवां प्रश्न, A L U plus C U से मिलकर बनता है, इनपुट डिवाइस बनता है, सीपीयू बनता है, मेमोरी यूनिट बनती है या इनमें से सभी। तो A L U plus C U से मिलकर जो बनता है वो आपको प्रश्न संख्या सत्रह में बताना है। बताइए सत्रहवें प्रश्न में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो आपके सत्रहवें प्रश्न का जो सही उत्तर है A L U plus C U से मिलकर के क्या बनता है साथियों? सीपीयू बनता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है सीपीयू को? कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है। विकल्प कौन सा चुनोगे आप प्रश्न नंबर सत्रह में? सेकंड विकल्प, दूसरा विकल्प आपके सत्रहवें प्रश्न का सही उत्तर रहेगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या अट्ठारह है, बालिका शिक्षा फाउंडेशन के कार्य क्षेत्र है प्राथमिक शिक्षा है, उच्च प्राथमिक शिक्षा है, कॉलेज शिक्षा है और माध्यमिक शिक्षा है। तो बालिका शिक्षा फाउंडेशन साथियों इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। किसकी? बालिका शिक्षा फाउंडेशन की। और इसके कार्य क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इसका कार्य क्षेत्र प्राथमिक शिक्षा नहीं है, ना ही उच्च प्राथमिक शिक्षा है, बल्कि बालिका शिक्षा फाउंडेशन का जो कार्य क्षेत्र है वह है माध्यमिक शिक्षा। कौन सी शिक्षा है? माध्यमिक शिक्षा है। विकल्प नंबर चार आपके प्रश्न संख्या 18 का सही आंसर है। नेक्स्ट उन्नीसवां प्रश्न देखेंगे। अच्छा, जब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो तो बिल्कुल ईमानदारी से कमेंट करना साथियों, माइनस मार्किंग करने के बाद में ही आपको कमेंट करना है ताकि सही से ये निष्कर्ष निकाला जा सके कि नॉर्मली इस पेपर में बच्चों के कितने नंबर आ रहे हैं। देखो उन्नीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है आपसे, ज्ञानवाणी है। क्या है ज्ञानवाणी? उपग्रह आधारित दूरदर्शन चैनल है, एफएम रेडियो चैनल का एक नेटवर्क है, व्यक्तिगत टीवी चैनल का एक नेटवर्क है और मनोरंजन चैनल का एक नेटवर्क है। तो भाई एक तो नाम आपने बार बार आपके सामने आया है कौन सा? ज्ञानवाणी का। और एक नाम आपके बार बार आया है शिक्षा दर्शन, ठीक है ना, किसका? शिक्षा दर्शन का। तो जो शिक्षा दर्शन है ये तो दूरदर्शन चैनल है, और जो ज्ञानवाणी है ये रेडियो चैनल है। एफएम रेडियो चैनल का एक नेटवर्क है कौन? ज्ञानवाणी, जिसमें बच्चों के लिए उनकी शिक्षा से संबंधित कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। किसके माध्यम से? रेडियो चैनल है ज्ञानवाणी के माध्यम से। तो फिर आपके कौन सा विकल्प सही है प्रश्न संख्या 19 में? जो आपके सेकंड विकल्प है यही आपका सही उत्तर होगा। चलिए बीसवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या 20 में आपसे क्या पूछ रहा है, देखिएगा प्रश्न नंबर 20 को, एक सेकंड, हाँ ठीक है। निशुल्क साइकिल वितरण योजना का प्रारंभ कब किया गया? 2007-8 में किया गया था, 2010-11 में किया गया था, 2013-14 में किया गया था या 2015-16 में किया गया था। तो जो निशुल्क साइकिल वितरण योजना है इसके प्रारंभ वर्ष की बात की जा रही है, प्रारंभ सत्र की बात की जा रही है, कौन से सत्र में निशुल्क साइकिल वितरण योजना का प्रारंभ किया गया था। साथियों बीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइएगा, कौन से विकल्प का चुनाव करोगे प्रश्न नंबर 20 में? तो चलिए सही आंसर देख लेते हैं। जो निशुल्क साइकिल वितरण योजना है जिसको बालिकाएँ जो है साथियों, बालिकाओं को निःशुल्क वितरण जो साइकिल योजना है इसका लाभ दिया जाता है। और इस योजना का जो आरंभ है वो कब किया गया था? 2007-8 में। कब किया गया था? 2007-8 में। विकल्प आपका एक सही है प्रश्न संख्या 20 में। नेक्स्ट 21वां प्रश्न देख लेते हैं। 21वां प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 21 में पूछ रहा है, शिक्षण का सत्तावादी स्तर केंद्रित होता है, शिक्षक केंद्रित होता है, शिशु केंद्रित होता है, प्रधानाध्यापक केंद्रित होता है और अनुभव केंद्रित होता है। 21वें प्रश्न का सही उत्तर बताइए, जो शिक्षण का सत्तावादी स्तर है ये किस पर केंद्रित होता है? 21वें प्रश्न में राइट आंसर पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, किसका चुनाव करोगे 21वें प्रश्न में? तो सही आंसर देख ले, प्रश्न नंबर 21 में कौन सा विकल्प सही रहेगा? जो शिक्षण का सत्तावादी स्तर है यह होता है शिक्षक केंद्रित। कौन, किस पर केंद्रित होता है? शिक्षक केंद्रित। शिक्षक केंद्रित का मतलब यह हुआ कि जिसमें शिक्षक तो ज्यादा सक्रिय रहता है, शिक्षक तो ज्यादा सक्रिय रहता है, उसके अनुसार ही वो बालकों को पढ़ाता है, उसके अनुसार ही विधियों का प्रयोग करता है, उसके अनुसार ही सहायक सामग्री का प्रयोग करता है, उसके अनुसार ही वो पाठ का एक्सप्लेन बालकों के सामने करता है। बालक सिर्फ उस चीज को सुनते हैं। तो ऐसा शिक्षण का सत्तावादी स्तर कहलाता है जो किस पर केंद्रित होता है? शिक्षक पर केंद्रित होता है। विकल्प नंबर आपका जो एक है 21 का सही उत्तर होगा। 22 की ओर बढ़ेंगे मित्रों। 22 में क्या पूछ रहा है आपसे, तो ये देखिएगा, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में अध्यापकों के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह वर्णित है। 35 घंटे केवल तैयारी के, 45 घंटे केवल तैयारी के, 40 घंटे केवल तैयारी के और इनमें से कोई भी नहीं। बताइए 22 में कौन से विकल्प का चुनाव करोगे? तो देखो 22वें प्रश्न में जो सही आंसर है वो रहेगा इनमें से कोई भी नहीं। प्रश्न को मैंने जान करके ऐसा बनाया है, जानबूझ करके, क्योंकि आप बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस प्रश्न का उत्तर जो है विकल्प नंबर दो को चुना होगा साथियों। तो 45 घंटे केवल तैयारी के, तैयारी तैयारी करोगे तो फिर शिक्षण कब करवाओगे? इसी वजह से इसका आंसर कोई नहीं है, क्योंकि 45 घंटे तो आपने रट रखे हैं। अब देखो जो आरटी एक्ट 2009 है ये क्या कहता है, जो अध्यापक है ये एक सप्ताह में न्यूनतम कितने कार्य कितने घंटे शिक्षण कार्य करेंगे? 45 घंटे। लेकिन उस 45 घंटों में शिक्षण के साथ ही तैयारी के जो घंटे हैं उनको भी जोड़ा जाता है। शिक्षण के साथ ही शिक्षण को कराने के लिए जो शिक्षक तैयारी करता है उसके घंटे भी शामिल करते हैं। तो 45 घंटे शिक्षण प्लस तैयारी के होना चाहिए, यहाँ सिर्फ तैयारी के है। इसी वजह से फोर्थ विकल्प पर जाएंगे हम 22 में। चलिए 23 की ओर बढ़ते हैं। आपके तेईसवां प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार कानून 2009 में किस अध्याय में विद्यालय एवं शिक्षकों की जिम्मेदारियों का वर्णन है? अध्याय दो, अध्याय एक, अध्याय तीन और अध्याय चार। तो इनमें से जिस अध्याय में जो शिक्षकों, जो विद्यालय एवं शिक्षकों की जिम्मेदारियों का वर्णन है वो आपको अध्याय बताना है कौन से प्रश्न में, 23 में कौन से, को, किसका अध्याय बताओगे? आरटी 2009 का, ठीक है ना। तो 23 का सही उत्तर बताइए, कौन से विकल्प का चुनाव करोगे तेईसवें प्रश्न में? साथियों सही आंसर देख लेते हैं। जो आरटी एक्ट 2009 है इसमें जो अध्याय चार है, कौन सा अध्याय? अध्याय चार है, इसमें विद्यालय एवं शिक्षकों की जिम्मेदारियों का वर्णन किया गया है। तो तेईसवें प्रश्न में आपके फोर्थ विकल्प सही रहेगा। प्रश्न नंबर 24 की तरफ बढ़ते हैं। तो देखो आपके चौबीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर चौबीस है, राजस्थान के संदर्भ में विद्यालय प्रबंधन समिति की कार्यकारिणी समिति का सदस्य सचिव होगा। संस्था प्रधान, ब्लॉक शिक्षा अधिकारी, वरिष्ठ शिक्षक और जिला शिक्षा अधिकारी। चौबीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताना है, कौन सा विकल्प आपके चौबीसवें प्रश्न में सही है। देखो राजस्थान के संदर्भ में बात की जा रही है एसएमसी की, विद्यालय प्रबंधन समिति की जो कार्यकारिणी समिति है इसका सदस्य सचिव कौन होता है? जो विद्यालय का संस्था प्रधान होता है, विद्यालय का जो प्रधानाध्यापक होता है वही एसएमसी की कार्यकारिणी समिति का सदस्य सचिव होता है। जबकि इसका अध्यक्ष कौन होता है साथियों? जो अभिभावक है उनमें से कोई इसका अध्यक्ष होता है। विकल्प नंबर आपका एक सही है 24 में, 25 की ओर बढ़ेंगे तो 25वें प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहा है देख लेते हैं। N U E P A मुख्य रूप से संबंधित है शैक्षिक पर्यवेक्षण से, शैक्षिक संगठन से, शैक्षिक योजना से और शैक्षिक मूल्यांकन से। तो इनमें से N U E P A इसका संबंध मुख्य रूप से किससे है? 25वें प्रश्न का सही उत्तर बताइएगा। देखिए जो N U E P A है, N U E P A जिसको हम कहते हैं न्यूपा, शॉर्ट में हम किस नाम से जानते हैं? न्यूपा के नाम से इसको जानते हैं। और इसका जो संबंध है ये मुख्य रूप से शैक्षिक योजना से है। किससे है? शैक्षिक योजना बनाने से है। शैक्षिक योजना बनाने का मुख्य रूप से कार्य न्यूपा के द्वारा किया जाता है। तो विकल्प नंबर तीन आपके 25 का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे 26 की ओर। छब्बीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर 26, 25 में थर्ड विकल्प सही है साथियों आपके। यशपाल समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरानवे का विषय है। ICT है, बोझ रहित शिक्षा है, भार सहित शिक्षा है और प्रसारण के माध्यम से शिक्षा है। तो यशपाल समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरानवे का विषय आपको 26 में बताना है। देखो ये जो यशपाल समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरानवे है, इसका जो मुख्य विषय था वो था बोझ रहित शिक्षा। कैसा था? बोझ रहित शिक्षा, लर्निंग विदाउट बर्डन, बोझ रहित शिक्षा पर इन्होंने बल दिया है। और इसी शिक्षण सूत्र का प्रयोग, मतलब इसी का प्रयोग एनसीएफ 2005 के द्वारा भी किया गया था साथियों। तो विकल्प नंबर आपके दूसरा जो है, विकल्प नंबर 26 में सेकंड आपके विकल्प सही रहेगा। नेक्स्ट 27 की ओर बढ़ते हैं, 26 में सेकंड विकल्प सही है। तो सत्ताईसवां प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर 27 है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? 25 जून उन्नीस सौ पंचानवे, 25 जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे, 25 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे और 25 दिसंबर उन्नीस सौ पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे। तो इनमें से भारत में इंटरनेट की शुरुआत आपको बताना है कब से हुई थी। देखो ये माना जाता है कि भाई विश्व में तो उन्नीस सौ उनहत्तर के आसपास हुई थी, एग्जैक्टली नहीं है लेकिन उन्नीस सौ उनहत्तर के आसपास हुई थी। तो भारत में अगर भारत की बात करें तो भारत में इंटरनेट की शुरुआत हुई थी साथियों 25 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। कब हुई थी? 25 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को भारत में इंटरनेट की शुरुआत हुई थी। थर्ड विकल्प आपके 27 का सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे 28 की ओर। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर जरूर करके जाइएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइएगा साथियों। अट्ठाईसवां प्रश्न है आपके, कंप्यूटर की द्वितीयक मेमोरी का उदाहरण नहीं है। Hard disk, pen drive, DVD और नॉन वोल्टाइल मेमोरी। तो इनमें से जो कंप्यूटर की द्वितीयक मेमोरी है उसका उदाहरण कौन से विकल्प में नहीं दे रखा है? साथियों कंप्यूटर की द्वितीयक मेमोरी जो होती है ये एक स्थायी मेमोरी होती है। कैसी मेमोरी होती है? स्थायी मेमोरी होती है। देखो जो प्राथमिक या प्रथम मेमोरी है ये स्थायी नहीं मानी जाती है, द्वितीयक स्थायी मानी जाती है, जिसमें hard disk, pen drive, CD, DVD इन चीज़ों को सम्मिलित किया जाता है, जबकि नॉन वोल्टाइल जो मेमोरी है ये प्राथमिक मेमोरी में सम्मिलित होती है। तो विकल्प नंबर आपके जो चार है ट्वेंटी एट का सही उत्तर है। अब आज का सेकंड लास्ट प्रश्न देखेंगे, आपके प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन। कंप्यूटर का कार्य कितने भागों में संचालित होता है? एक में, दो में, तीन में और चार में। तो देखो कंप्यूटर के कार्यों की अगर हम बात करें तो कंप्यूटर का जो कार्य है कितने भागों में संचालित होता है, ऐसा आपसे प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन पूछ रहा है। देखो कंप्यूटर का जो कार्य है ये दो भागों में संचालित होता है। कितने भागों में? दो भागों में, एक तो हार्डवेयर के रूप में और एक सॉफ्टवेयर के रूप में। तो फिर कौन सा विकल्प विकल्प आपके ट्वेंटी नाइन का सही आंसर है साथियों? विकल्प नंबर जो दो है आपके, जिसमें दो ही दे रखा है, ये आपके ट्वेंटी नाइन का सही उत्तर है। अब आज का अंतिम और तीसवां प्रश्न देखेंगे साथियों, प्रश्न संख्या तीस। देखो तीसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है, राजस्थान में एडुसेट का आरंभ शिक्षा संकुल जयपुर से कब किया गया था? 22 अप्रैल 2005, 22 अप्रैल 2006, 22 अप्रैल 2007 और 22 अप्रैल 2008। तो इनमें से एडुसेट की बात की जा रही है साथियों, जो एजुकेशन एडुसेट क्या है, एजुकेशन सैटेलाइट है ये। तो एक प्रश्न तो ये भी आपके क्लियर हो जाता है कि भाई राजस्थान में एडुसेट का आरंभ किसके द्वारा, कहां पर किया गया था? शिक्षा संकुल जयपुर में किया गया था। एक प्रश्न तो आपके ये भी क्लियर हो जाता है, लेकिन बात की जा रही है कि कब किया गया था। तो एडुसेट का आरंभ शिक्षा संकुल जयपुर से कब किया गया था साथियों? 22 अप्रैल को। कब? 22 अप्रैल को। कौन से सन में? 2006 में। कब? 22 अप्रैल 2006 को ही राजस्थान में एडुसेट का आरंभ कहां से किया गया था? शिक्षा संकुल जयपुर से किया गया था। कौन सा विकल्प सही हुआ फिर तीसवें प्रश्न में? आपके जो सेकंड विकल्प है प्रश्न संख्या 30 का सही आंसर है। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जाइए और ऐप को डाउनलोड जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।